सो हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का एमए इन पॉलिटिकल साइंस के लिए एक और जो Cut-off List निकला है उसके बारे में। तो गाइज़, अगर अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम लोग आपको छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन देने का प्रयास करते हैं। इसके लिए आप लोगों को चैनल पे बने रहना है। तो यहाँ पे अभी जो पॉलिटिकल साइंस की जो लिस्ट आई है गाइज़, वो एक्चुअली NCWEB के लिए आई है। तो यहाँ पे NCWEB में जो लिस्ट है वो आपको यहाँ से मिल जाएगी जब आप लोग NCWEB PG admission list पे क्लिक करोगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये सारे कोर्सेस है जिनका लिस्ट जो है यहाँ पर निकला है। तो हम लोग फ़िलहाल पॉलिटिकल साइंस के लिए बात करेंगे। बाकी अगर आपका history, Hindi and philosophy, Punjabi, Sanskrit, Urdu, English ये सारे कोर्सेस है तो आप लोग अपना यहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हो। क्योंकि हम लोग एक्चुअली बात करने वाले हैं कि भाई पॉलिटिकल साइंस में कितना यहाँ पे Cut-off गया है। ओके, ये जो लिस्ट है एक्चुअली कल ही आ गई थी, बट हम लोग आपको वीडियो थोड़ा लेट बना के इन्फॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एंट्रेंस में जो है यहाँ पे फाइनल जो स्टूडेंट ने मार्क्स गेन किए हैं वो दो सौ बयालीस यहाँ पे किए, टू हंड्रेड फोर्टी टू पे जो है यहाँ पर एडमिशन हुआ है। ये हाईएस्ट आप लोग देख सकते हो, ये जनरल के लिए है। और वहीं अगर बात करें मिनिमम के लिए तो यहाँ पे गाइज मिनिमम जो आपका गया है Cut-off वो आप लोग देख सकते हो। फिलहाल यहाँ पे दो सौ है, यानी कि आपका जो है जनरल के लिए गया है वन एटी सेवन, ठीक है। वन एटी सेवन पे जो गर्ल्स है उसको एडमिशन मिल गया है जनरल कैटेगरी में। एक्चुअली ये जो लिस्ट है ये आ, केवल आपको इसमें गर्ल्स के लिए दिखाई देगा, क्योंकि NCWEB जो है स्पेशली जो गर्ल्स है उनके लिए यहाँ पे ये ऑफ़र करा जाता है। तो आ, ये ओबीसी का कुछ लिस्ट है। ओबीसी में आप लोग देख सकते हो कि मिनिमम जो गया है वन फिफ्टी ये फिफ्टी फाइव है, उससे भी कम है। तो अगर आप देख सकते हो ये भी खैर ओबीसी का ही है। तो वन फिफ्टी वन यहाँ पे गया, एक सौ इक्यावन जो है ओबीसी में गया है। वहीं अगर बात करें हम लोग एससी के लिए तो एससी में आपका एक सौ पैंतीस नंबर पे एडमिशन हो रहा है, एक सौ पैंतीस पे। और एसटी के अंदर हालांकि पाँच ही स्टूडेंट है और एक सौ अट्ठाईस नंबर पे एडमिशन हो गया स्टूडेंट का। वन सिक्सटी फोर हाईएस्ट गया है और मिनिमम गया है वन टू एट, ओके, एक सौ अट्ठाईस। वहीं अगर बात करें ईडब्ल्यूएस के लिए तो एक सौ ग्यारह पे ईडब्ल्यूएस में एडमिशन हो गया है अंजलि पांडे का, ठीक है। वहीं अगर बात करें हम लोग मेरिट बेस पे तो गाइज मेरिट पे तो आप लोग देख ही सकते हो कि भाई यहाँ पे मेरिट बेस पे तो एटी फाइव यहाँ पे लाइक गया है हाईएस्ट। और अगर बात करें मिनिमम की तो मिनिमम आप देख सकते हो यहाँ पर कि जो है सेवेंटी फाइव प्लस ही गया है, seventy five one point point one four गया है, ओके।
ये जनरल के लिए है। वहीं अगर बात करें ओबीसी के लिए तो ये ओबीसी का मेरिट का कट ऑफ है। हालांकि क्या होता है कि मेरिट में तो ऑलरेडी दिल्ली की जो गर्ल्स है वो यूजी में एडमिशन लेती है, वहाँ पर भी वो मेरिट बेस में उन्होंने एडमिशन लिया था, तो उनके नंबर अच्छे खासे थे, तभी उनको दिल्ली यूनिवर्सिटी यहाँ पर मिली। और फिर आ, उन्होंने यहाँ से ग्रेजुएशन किया, तो अब मास्टर में वो लोग अप्लाई करना चाहते हैं, तो मास्टर में भी उनका मार्क्स तो यहाँ पे अच्छा ही था, इसीलिए उनको यहाँ पर एडमिशन मिल गया। तो कट ऑफ यहाँ पे हाई गया है, मैं कहने का बात आपको ये चाह रहा हूँ एक्चुअली। तो यहाँ पे ये ओबीसी का 72 पे फिनिश हो गया है। और वहीं बात करें एससी के लिए तो एससी पे भी 72 है, सॉरी 60, हाँ 72 ही था। एसटी पे आपका 69 प्लस ही गया है। ओके, ईडब्ल्यूएस का अगर आप देखेंगे तो 62 गया है। ओके, तो ये आपका पीडीएफ यहाँ पर एंड हो गया है। तो ये जो है आपकी NCWEB की लिस्ट थी पॉलिटिकल साइंस के लिए, और इसमें कुछ स्टूडेंट के मुझे नाम दिखे जिनके रेगुलर में भी नाम दिखाई दिए थे, तो हो सकता है उन्होंने वहाँ एडमिशन ले लिया होगा। तो अभी आपकी NCWEB के लिए सेकंड लिस्ट जो है वो और रिलीज़ होगी। उन्नीस तारीख को आपकी सेकंड लिस्ट जो है वो NCWEB की रिलीज़ होगी। अगर आपका नाम इसमें नहीं आया है तो आपका उस लिस्ट में नाम आ ही जाएगा, बट आप लोग देख लीजिएगा कि आपके कितने नंबर थे एंट्रेंस में या मेरिट पे आपके कितने नंबर थे, उसके हिसाब से आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा और फिर आपको यहाँ पर एडमिशन मिल जाएगा। तो ये एक इन्फॉर्मेशन थी जो कि आप सभी तक पहुँचानी थी, जो कि हमने आप तक पहुँचा दी है। और इस वीडियो में गाइज इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। बाकी अगर आपको हमसे पर्सनली कुछ पूछना है तो आप लोग हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो पॉलिटिकल साइंस के लिए खासकर। ओके, सो इस वीडियो में फिर से इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया।